हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करूंगी आप लोग के साथ बहुत ही healthy और टेस्टी सी breakfast ki recipe. और इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, बच्चे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक शिमला मिर्च, जिसको हमें बारीक बारीक चॉप कर लेना है इस तरह से। आप देख सकते हैं जैसे मैं कर रही हूँ। तो इसको चॉप करने के बाद हमें दो हरी मिर्च लेकर इसे भी चॉप कर लेना है बारीक बारीक। और मिर्च की कटिंग हमारी हो चुकी है। और मैंने यहाँ पे ले लिया 1 cup पत्ता गोभी बारीक चॉप किया हुआ, गाजर ले लिया हमने आधा कप बारीक चॉप किया। और ये है बचा हुआ चावल जो हमारे पास बच गया था पका हुआ, तो इसे हमें अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है थोड़ा सा पानी डाल के। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे चावल जो है अच्छे से पीस चुके हैं। तो अब हम एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे, उसमें डाल देंगे 1 cup सूजी और 1 cup बेसन डाल देंगे। जितना सूजी है उतना ही हम बेसन ले लेंगे। और इसमें हम पिसा हुआ चावल ऐड कर देंगे जो हमने ग्राइंड किया था। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर भी हम इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे। और अब हम इसमें ले लेंगे 1 cup दही। और दही जो है गाढ़ी है तो थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देते हैं। और आपको खट्टा दही नहीं लेना है। और यहाँ पे अदरक ले लिया हमने 1 इंच का टुकड़ा बारीक चॉप किया हुआ। हरी मिर्च डाल देंगे कटी हुई, गाजर भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। साथ ही हमने यहाँ पे प्याज ले लिया था बारीक कटा हुआ एक, वो भी हम इसमें डाल देते हैं। शिमला मिर्च डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच chilli flakes, नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, काली मिर्च डालेंगे 1 छोटा चम्मच और धनिया की पत्ती डाल देंगे। और इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये मिक्स हो चुका है। और मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे पत्ता गोभी। पत्ता गोभी भी डाल के हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसे हमें 10 मिनट के लिए रख देना है, ताकि जो हम इसमें नमक भी डाले हैं तो पानी सब्जियों में से रिलीज होगा तो थोड़ा सा ये और पतला हो जाएगा इसका बैटर। अब ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इस तरह का हो गया है ये। तो इसे हमें ढक कर रख देना है 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो चलिए इसे ढक देते हैं। अब ये देखिए यहाँ पे 10 मिनट हो चुका है और ये अच्छे तरह से फूल चुका है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और साथ ही इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच खाने का सोडा यानी मीठा सोडा। और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि हमारा सोडा जो है अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए और ये थोड़ा सा और फ्लफ़ी बन जाए। और इसकी कंसिस्टेंसी हमें इसी तरह की चाहिए, इसे बिल्कुल भी हमें गाढ़ा पतला नहीं करना है, जैसा है ऐसे ही होना चाहिए। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी।
अभी बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे हमने एक पैन ले लिया है, उसमें डालेंगे थोड़ा सा मस्टर्ड Oil और राई के दाने डालेंगे, साथ ही इसमें सफ़ेद वाला तिल डालेंगे। इसमें इससे जो है ना बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। थोड़ा सा इसको हम भून लेंगे और उसमें हम बैटर डालकर इस तरह से फैला देंगे। बैटर थोड़ा सा मोटा ही डालिएगा और इसको हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर ढक कर दो से तीन मिनट तक इसी तरह से पकाना है। जब एक साइड से ये पक जाएगा तो इसे हम दूसरे साइड से पलट के पका लेंगे। ये देखिए एक साइड से हो चुका है, बिल्कुल अच्छा सा कलर आया है। तो इसे ढककर दो से तीन मिनट तक हम दूसरे साइड से भी पका लेंगे और फिर दोबारा से इसे ढक देंगे। और ध्यान रहे कि इस स्टेज पे हमें फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, ये नहीं तो ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो ये अब पक चुका है, तो इसे हम निकाल लेते हैं एक सर्विंग डिश में। इसी तरह से हमें दूसरा वाला भी बना लेना है। आप देख सकते हैं ये भी बिल्कुल रेडी है। और ये नाश्ता जो है बहुत ही healthy है। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, बच्चे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आने वाले हैं। ये देखिए मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ, बहुत ही सॉफ्ट नाश्ता बना है, बहुत ही स्पंजी बना है। मैंने इसकी कटिंग भी कर दिया और अब प्लेटिंग भी कर लेते हैं। इस नाश्ते को आप ग्रीन वाली चटनी या मीठी चटनी या सॉस के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, या ऐसे भी चाय के साथ आप इसे खा सकते हैं। सुबह का हो या शाम का नाश्ता आप इस तरह से बना सकते हैं। ये बहुत ही healthy होता है और टेस्टी भी होता है। एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, यकीन मानिए आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और आपने अभी तक हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लें, प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही नई नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.